पुलिस जिला नवगछिया के इस्माइलपुर थाना क्षेत्र निवासी आनंदी मंडल ने इस्माइलपुर थानाध्यक्ष को आवेदन देकर हवलदार द्वारा बर्बरतापूर्ण तरीके से मारपीट करने का आरोप लगाया है। दिए गए आवेदन में इस्माइलपुर निवासी सुखदेव मंडल के पुत्र आनंदी मंडल ने हवलदार सुजीत सिंह द्वारा उसके भतीजे झाको मंडल को बेवजह मोबाइल चोरी के नाम पर पकड़ने और अमानवीय तरीके से मारपीट कर गंभीर रूप से घायल करने का आरोप लगाया है। साथ ही पीड़ित पक्ष ने दोषी हवलदार सुजीत सिंह के खिलाफ इस मामले में कड़ी कानूनी कार्रवाई करने की मांग थानाध्यक्ष और वरीय पुलिस अधिकारियों से की है। दरअसल स्वर्गीय फूलचंद मंडल के पुत्र झाको मंडल को मोबाइल चोरी के झूठे आरोप में पकड़े जाने और बर्बरता से मारपीट करने का आरोप बी एम पी हवलदार सुजीत सिंह पर लगा है, जबकि पुलिस की पिटाई से झाको मंडल के कान से ब्लीडिंग होने लगी और उसकी हालत मरणासन्न हो गई। वहीं इसके बाद घायल को इलाज के लिए इस्माइलपुर पी एच सी पहुंचाया गया, जहां हालत गंभीर देखते हुए बेहतर इलाज के लिए bhagalpur माइग्रेन अस्पताल रेफर कर दिया गया। बता दें कि पुलिस जिला नवगछिया से पहले भी थानेदार, पुलिस अधिकारी या जवानों द्वारा बर्बरतापूर्ण तरीके से मारपीट करने का मामला आता रहा है, जिस पर कोर्ट और वरीय पुलिस पदाधिकारियों द्वारा संज्ञान भी लिया गया है, लेकिन इसके बावजूद आरोपियों के साथ बर्बरतापूर्ण रवैया जारी है। राजभवन से नियुक्त तिलकामांझी bhagalpur विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर जवाहर लाल ने मंगलवार को अपना कार्यभार संभाल लिया। इससे पहले वे मुंगेर विश्वविद्यालय के कुलपति थे। बता दें कि प्रोफेसर जवाहरलाल के टी एम बी यू का कुलपति बनने की अधिसूचना राजभवन के प्रधान सचिव आर एल चोंगथू ने सोमवार को जारी की थी। अधिसूचना में कहा गया है कि सर्च कमेटी की अनुशंसा और राज्य सरकार की सहमति के बाद प्रोफेसर लाल को यह जिम्मेदारी दी गई है। वहीं टी एम बी यू पहुंचने पर नए कुलपति का स्वागत प्रति कुलपति professor Ramesh Kumar, D S W professor Ram Pravesh Singh, registrar doctor Girijesh Nandan, proctor professor Ratan Mandal, N S S समन्वयक doctor Anirudh Kumar, professor Ranjana, professor Sanjay Jha, P R O doctor Deepak Kumar Dinkar समेत कई अधिकारी और कर्मचारी संघ के पदाधिकारियों ने बुके और अंगवस्त्र देकर किया। कुलपति प्रोफेसर जवाहरलाल ने कहा कि वे विश्वविद्यालय की शैक्षणिक और प्रशासनिक व्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए हर संभव प्रयास करेंगे। इसके लिए वे तत्पर और कटिबद्ध हैं। कहा कि अधिकारियों और कर्मियों के समन्वय, सहयोग एवं समेकित प्रयास से विश्वविद्यालय की समस्याओं का निराकरण किया जाएगा। कुलपति ने बताया कि छात्र हित में सभी जरूरी कदम उठाए जाएंगे, छात्रावासों की समस्या दूर की जाएगी, कर्मियों को प्रमोशन समय पर होगा, पेंशनर को कोर्ट नहीं जाना हो पड़ेगा। साथ ही कहा कि वित्तीय अनियमितता किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं होगी। उन्होंने टी एम बी यू प्रशासनिक भवन, प्रोफेसर कॉलोनी और गर्ल्स हॉस्टल में सिक्योरिटी गार्ड और सी सी टी वी की व्यवस्था करने की बात कही। साथ ही कहा कि वह पहला विजिट परीक्षा विभाग में करेंगे। इसके बाद सभी पी जी विभाग, विश्वविद्यालय प्रेस, स्वास्थ्य केंद्र और संबंधित इकाइयों का औचक निरीक्षण किया जाएगा। वी सी प्रोफेसर जवाहरलाल ने कहा कि सभी शाखाओं के कार्यों की साप्ताहिक समीक्षा की जाएगी। उन्होंने पेंडिंग मामलों को दिन रात कार्य कर पूरा करने का भरोसा भी दिलाया।
एक सवाल के जवाब में वी सी ने कहा कि फाइलों को पेंडिंग रखने वाले अधिकारी और कर्मी को बख्शा नहीं जाएगा। कुलपति ने सभी पेंडिंग कार्यों को तत्परता के साथ पूरा करने का निर्देश दिया। पेंशनधारियों, कर्मियों और छात्रों की समस्याओं के समाधान की दिशा में सार्थक और ठोस पहल करने का आश्वासन दिया। कुलपति प्रोफेसर जवाहरलाल ने कहा कि अब कोई भी फाइल पेंडिंग नहीं रहेगी और समय पर कार्यों का निष्पादन होगा।
सर्वप्रथम प्रभार ग्रहण करने के बाद मैं विश्वविद्यालय के कुलपति के नाते सर्वप्रथम मैं बिहार के महामहिम माननीय फागू चौहान जी का, माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी का और शिक्षा मंत्री श्री चंद्रशेखर जी का बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूँ। जहाँ तक प्राथमिकता की बात है, मुझे जो विदित है, इस विश्वविद्यालय में एग्जामिनेशन की समस्या, एग्जामिनेशन का रिजल्ट, सेशन का लेट होना, ये विकट समस्या है। डिग्री हजारों हजारों डिग्री जो है वो रखी हुई है, साइन नहीं हो, पर, हो पाई है, जिसके चलते छात्र डिग्री के लिए छटपट कर रहे हैं। तो पहला सबसे पहला मेरी प्रायोरिटी होगी कि स्टूडेंट से रिलेटेड जो मैटर है उसको सूट आउट करना, चाहे जिस भी तरह से हो, जैसे भी हो, दिन रात काम करना पड़े तो भी मैं करूंगा। तो सोचा है कि सबसे पहले वीकली रिव्यू होगा, हर काम का, हर सेक्शन का, हर डिपार्टमेंट का मैं वीकली रिव्यू करूंगा, फोर्टनाइटली रिव्यू करूंगा और मंथली रिव्यू करूंगा। फीडबैक मैनेजमेंट सिस्टम लागू करूंगा। कोई फाइल कहाँ से गई तो फिर लौटी तो वहाँ पर क्यों देर हुई, इन सारी चीज़ों को मैं देखूंगा। स्टूडेंट से रिलेटेड चाहे जो भी समस्या है पढ़ाई लिखाई का, लेकिन अभी क्वालिटी एजुकेशन की बात हो रही है पूरे बिहार में या पूरे इंडिया में हो रही है। क्वालिटी एजुकेशन का मतलब क्या है? क्वालिटी एजुकेशन मेरे समझ से दो चीज़ों से संबंधित है। पहला कि अच्छे शिक्षक होने चाहिए, जो कि हैं, यहाँ पर हैं, जैसा कि मुझे जानकारी प्राप्त हुई है। और अभी जो नए शिक्षक आए हैं बी पी एस सी से, है ना, वो तो बहुत ही अच्छे हैं।
किशनगंज में तीन बच्चियों के पानी में डूब जाने की घटना से इलाके में सनसनी मच गई। घटना को लेकर बताया जा रहा है कि किशनगंज टेंगरमारी स्थित डोंक नदी में तीनों बच्चियां नहाने गई थी, जहां अचानक एक बच्ची डूबने लगी और इसे देख दूसरी बच्चियों ने उसे बचाने की कोशिश की, लेकिन एक एक कर तीनों ही बच्ची गहरे पानी में जाने से नदी में डूब गई। दरअसल सोमवार को ही इस घटना में जहाँ दो बच्चियों का शव कल ही बरामद कर लिया गया था, वहीं काफी खोजबीन के बाद एक बच्ची का शव मंगलवार को नदी से निकाला गया। बताया जा रहा है कि मृतक तीनों बच्चे आपस में रिश्तेदार हैं और उनकी पहचान रिंकी कुमारी, ज्योति कुमारी और गायत्री कुमारी के रूप में हुई है, जबकि तीनों की उम्र महज तेरह से पंद्रह साल के बीच की बताई जा रही है। वहीं बच्चियों की मौत की खबर सुनकर मौके पर पहुंचे परिजनों का हाल बुरा हो गया, जबकि घटना की जानकारी मिलने पर पहुंची पुलिस ने तीनों शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल भेज दिया। वहीं इस हादसे की सूचना मिलने के बाद जनता दल यू के प्रदेश उपाध्यक्ष मास्टर मुजाहिद आलम किशनगंज सदर अस्पताल पहुंचे और पीड़ित परिवार को सांत्वना देते हुए हर संभव मदद का भरोसा दिलाया। साथ ही उन्होंने मृतक बच्चियों के परिजनों को सरकार की ओर से चार चार लाख अनुग्रह अनुदान की राशि जल्द से जल्द दिलाने की बात कही।
तीन बच्चे भी गए थे नदी नहाने के लिए, बगल में नदी है घर के, वहाँ नहाने के लिए गए तो छोटी सी बच्ची जो है वो डूब गई। उनके बाद दूसरे उसकी उसकी बड़ी बहन उसको उठाने के लिए गए, वो भी डूब गई। उनके बाद उसकी मौसी थी, वो भी उसको उठाने के लिए, तो तीनों के तीनों डूब गए।
कितना उम्र होगा तीनों का?
ऐसे एक, एक का पंद्रह साल, चौदह साल, बारह और तेरह साल के बीच में होगा।
अच्छा, एक ही घर का है?
हाँ, मतलब एक ही घर है, मौसी बहन बेटी है।
बच्चा जब जन्म लेता है तो कई बार बच्चा तुरंत नहीं रोता है, रोने में देर हो जाता है। ऐसे में बच्चा क्षतिग्रस्त हो जाता है और उसके बचने की संभावना कम हो जाती है, और यदि बचा तो भविष्य में उसमें विकलांगता की समस्या आती है, जिसे सी पी कहते हैं, जिसका कोई माकूल इलाज नहीं है और ज़िंदगी भर बच्चा विकलांगता से जूझ सकता है। ऐसे में पूरे संसार में कूलिंग थेरेपी का सहारा लिया जाता है। जन्म से ठीक छः घंटा के अंदर यदि उसको कूलिंग थेरेपी दिया जाए तो उससे उसका सी पी की समस्या कम होती है और बचने की भी संभावना बढ़ती है। पहली बार बिहार झारखंड में आपके शहर के स्नेह नवजात शिशु बाल सेवा केंद्र में यह मशीन उपलब्ध है। कभी भी ऐसी बात हो कि बच्चा रोने में विलम्ब हो गया तो आप स्नेह नवजात शिशु बाल सेवा केंद्र में जरूर संपर्क करें।
आपके नजदीकी शहर बौंसी बिहार में एकमात्र pharmacy college modern institute of pharmacy, जिसमें आपको मिलेगी स्मार्ट क्लास, स्मार्ट लैब और लाइब्रेरी जैसी अत्याधुनिक सुविधाएं। अब आप भी डी फार्मा और बी फार्मा जैसे फार्मेसी कोर्स कर एक निश्चित सरकारी या गैर सरकारी संस्था में जॉब पा सकते हैं। साथ ही अपना खुद का मेडिकल स्टोर भी खोल सकते हैं। इतना ही नहीं, बिहार, झारखंड एवं केंद्र सरकार द्वारा प्रदत्त छात्रवृत्ति का लाभ भी प्राप्त कर सकते हैं। आइए अपने बच्चों को इंटर के बाद फार्मेसी कोर्स करवाकर स्वास्थ्य के क्षेत्र में उनका स्वर्णिम भविष्य बनाइए।
राज्य स्तरीय कायाकल्प की टीम ने नाथनगर रेफरल अस्पताल का निरीक्षण किया। टीम ने अस्पताल की साफ सफाई से लेकर मरीजों को मिलने वाली सुविधाओं और अन्य सभी व्यवस्थाओं की जानकारी ली और व्यवस्था के प्रति संतोष व्यक्त किया। इस दौरान अस्पताल परिसर की साफ सफाई, आउटडोर मरीज कक्ष, प्रसव कक्ष, ऑपरेशन थिएटर, दवा स्टोर कक्ष, दवा वितरण कक्ष, x ray room, ultrasound room, vaccine कक्ष, इमरजेंसी कक्ष सहित चिकित्सक, ए एन एम और स्वास्थ्य कर्मियों की उपस्थिति पंजी का भी जाँच की। वहीं रख रखाव की स्थिति को और अधिक बेहतर बनाने के साथ कई जरूरी दिशा निर्देश भी टीम के अधिकारियों ने अस्पताल प्रबंधन को दिया। कायाकल्प की टीम में शामिल डॉक्टर नीलू ने बताया कि यहां की साफ सफाई, लीडरशिप और मैनेजमेंट बेहतर है, लेकिन राज्य स्तर पर पुरस्कार के लिए थोड़ा और प्रयास करने की जरूरत है। इधर रेफरल अस्पताल के प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर अनुपमा सहाय ने बताया कि निरीक्षण में कायाकल्प की राज्य स्तरीय पीयर असेसमेंट टीम संतुष्ट दिखी, लेकिन अब अंक मिलने के बाद ही पता चल पाएगा कि क्या सुधार करने की जरूरत है। साथ ही कहा कि यहां पर मरीजों का स्वच्छ माहौल में इलाज किया जाता है।
सो, यहाँ पे हम लोग कायाकल्प का असेसमेंट करने के लिए आए हुए हैं और कायाकल्प असेसमेंट के लिए यहाँ से राज्य को गया हुआ था, तो एक ज़िला से दूसरे ज़िला जाके पीयर असेसमेंट किया जाता है। सो, उसी के जांच के लिए आए हैं। यहाँ की साफ़ सफाई, यहाँ की व्यवस्था काफ़ी अच्छी लग रही है। यहाँ का लीडरशिप और मैनेजमेंट भी काफ़ी अच्छा है। थोड़ा सा और प्रयास करेंगे और ये राज्य स्तर से भी इसको अवार्ड मिल सकता है। थोड़ा सा बस एफर्ट लगाने की ज़रूरत है। बाकी सबका बिहेव, सबका बर्ताव काफ़ी अच्छा लगा है।
ये राज्य स्तरीय पीयर असेसमेंट टीम है कायाकल्प की, जो हमारे अस्पताल के व्यवस्था को देखने के लिए आई थी। पेशेंट का टर्नओवर कैसा है, इन्फेक्शन कंट्रोल कैसा है, डिलीवरी का लोड कैसा है, यहाँ पर हमारा डॉक्यूमेंटेशन कैसा है, साफ़ सफाई, क्लीनिंग कैसा है, ये सब का निरीक्षण के लिए टीम आई हुई है। अगर हम अब अपना जो स्कोर है अचीव कर लेते हैं तो हमें कंसोलेशन प्राइज़ और या सेकंड प्राइज़, फर्स्ट प्राइज़ सब मिल सकता है। कम से कम नंबर कितना मिला ये तो हम नहीं बता सकते, ये तो टीम ही दे करके जाएगी। एक बहुत इम्पॉर्टेंट मतलब कमी जो हमको हमेशा नज़र आती है कि हमारा बाउंड्री नहीं है। इसके लिए हम बहुत बार बी डी ओ मैडम को दिए हैं लिख करके, सी ई ओ मैडम को भी दिए हैं, इंक्रोचमेंट जो आपको गेट पर मिला होगा उसको हटाने के लिए। इसके लिए मैं लगातार प्रयास कर रही हूँ।
bhagalpur के पीरपैती रेफरल अस्पताल जाने वाली मुख्य सड़क वार्ड नंबर सोलह में मूसलाधार बारिश से राहगीरों और छात्र छात्राओं का आवागमन बाधित हो गया। बताया जा रहा है कि ग्यारह लाख बिरानवे हजार की राशि से बनाई गई इस सड़क की हालत पहली ही बारिश में खस्ताहाल दिख रही है, जहां दो फीट पानी जम गया है। एक और जहां स्कूली बच्चों को आने जाने में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, वहीं अस्पताल जाने वाले मरीजों और उनके परिजनों को भी काफी मशक्कत करनी पड़ रही है। हालांकि बड़ा सवाल यह है कि आखिर सरकार जब सड़क निर्माण में इतनी राशि खर्च करती है तो फिर कैसे एक ही बारिश में जल जमाव और सड़क की हालत खराब हो जाती है। साथ ही इसमें सरकारी पैसे के दुरुपयोग और बंदरबाट की बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता है।
वहीं अब देखना होगा कि सरकार या जिला प्रशासन इस पर कोई एक्शन लेती है या सिर्फ मामले की लिपापोती कर पल्ला झाड़ लिया जाता है। बिहार में महागठबंधन की नई सरकार बनने के बाद बेरोजगार युवाओं के मन में अब सरकारी नौकरी और नई वैकेंसी की एक नई उम्मीद जगी है, जिसमें युवाओं की बेरोजगारी की समस्या दूर हो सके। इसी उम्मीद के साथ युवा कंपटीशन की तैयारी में जुट गए हैं और इंटरनेट एवं मोबाइल पर वैकेंसी सर्च कर रहे हैं। दरअसल पिछले बिहार विधानसभा चुनाव प्रचार के दौरान तेजस्वी यादव ने उनकी सरकार बनने पर पहले ही कैबिनेट बैठक में बिहार के बेरोजगार युवाओं को सरकारी नौकरी देने का आदेश पारित करने की बात कही थी, जबकि अब जदयू राजद महागठबंधन की सरकार बिहार में बन गई है, जिसको लेकर बिहार के युवाओं के मन में सरकारी नौकरी की आस जग गई है। वहीं बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने छिहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस समारोह पर अपने संबोधन में तेजस्वी यादव द्वारा दिए गए दस लाख नौकरी देने के वादे को सही बताते हुए दस लाख के बदले बीस लाख युवाओं को नौकरी देने की घोषणा की थी। हालांकि इसको लेकर कुछ युवाओं का कहना है कि नेता लोग वोट लेने के लिए कुछ भी घोषणा कर देते हैं, लेकिन समय आने पर घोषणा को पूरा नहीं करते हैं। जबकि कुछ ऐसे भी युवा हैं जिन्होंने तेजस्वी यादव को युवा नेता बताते हुए कहा कि वह युवा और बेरोजगार के दर्द को समझते हैं, इसलिए उन्हें उनसे काफी उम्मीदें हैं।
वादा नीतीश सरकार ने तो बीस लाख का किया है और तेजस्वी ने दस लाख, तो नहीं बीस लाख तो नहीं तो कम से कम दस लाख तो नौकरी मिलना ही चाहिए।
मिलना चाहिए।
और जहाँ तक लगता है कि मिलेगा दस लाख नौकरी, दस लाख नहीं भी मिलेगा तो आठ लाख कम से कम मिलना ही चाहिए, क्योंकि वो बीस लाख बोले हैं।
तो सर अपना अपना राजनीतिक का सर अपना प्रचार करने का ये कर रहे हैं कि कोई दस लाख कोई बीस लाख, लेकिन हकीकत में सर हम सब के बिहार में सर बहुत पिछड़ा पर वर्ग है। यहाँ पे बेरोजगार के लिए सर दर दर ठोकरें खा रहे हैं। तो सरकार को दस या दस लाख हो या बीस लाख हो उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन वैकेंसी यहाँ निकलना चाहिए। अभी सातवां चरण दो हज़ार उन्नीस में निकला था तो उसका नौकरी दो हज़ार बाईस में आके मिला सर। फिर अभी आठवां चरण का सब लोग अभी दिल्ली पे बैठ के धरना पे बैठे हुए हैं, लेकिन सर उसके लिए कोई एक्शन नहीं ले रही है। तो सरकार को उसके लिए कोई एक्शन लेना चाहिए सर।
bhagalpur मधुसूदनपुर थाना परिसर में विभिन्न थाना क्षेत्रों से जब्त किए गए कुल आठ सौ छत्तीस लीटर शराब का विनिष्टीकरण किया गया। इसको लेकर उत्पाद इंस्पेक्टर चंदन कुमार ने बताया कि नाथनगर, कोतवाली, मधुसूदनपुर और हबीबपुर थाना क्षेत्र से जब्त किए गए देशी और विदेशी शराब को विनिष्ट कर दिया गया है। उन्होंने बताया कि इसमें एक्साइज विभाग द्वारा बाईस कांड में जब्त किया गया करीब तीन सौ चौहत्तर लीटर विदेशी और करीब तीन सौ छब्बीस लीटर देशी शराब को भी विनिष्ट किया गया। इस दौरान सी ओ स्मिता झा और मधुसूदनपुर थानेदार महेश कुमार की मौजूदगी में सभी शराब को जे सी बी की मदद से विनिष्ट कर गड्ढे में डालकर मिट्टी से ढक दिया गया। मौके पर कई थानों के पुलिस अधिकारी और पुलिसकर्मी मौजूद थे।